Hello viewers, KB Thind class में आप सबका स्वागत है। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं संज्ञानात्मक चिकित्सा यानी Cognitive Therapy. तो शुरू करते हैं आज की क्लास। संज्ञानात्मक चिकित्सा में मनोवैज्ञानिक कष्ट का कारण अविवेकी विचार और विश्वासों को माना जाता है। यहाँ पर हम दो अलग-अलग विद्वानों के द्वारा दी गई संज्ञानात्मक चिकित्सा को समझेंगे। यहाँ हम अल्बर्ट एलिस और आरन बेक द्वारा दी गई चिकित्सा को समझेंगे। सबसे पहले अल्बर्ट एलिस की बात करते हैं तो अल्बर्ट एलिस ने संवेग तर्क चिकित्सा प्रतिपादित की। इंग्लिश में rational emotive therapy, short form में आरईटी कहा जाता है। इस चिकित्सा की केंद्रीय धारणा है कि अविवेकी विश्वास पूर्ववर्ती घटनाओं और उनके परिणामों के बीच में मीडिएटर का काम करते हैं। हर व्यक्ति के कुछ अपने विश्वास होते हैं और अगर ये विश्वास अविवेकी यानी इर्रेशनल होते हैं, जहां पर हम सही गलत का निर्धारण नहीं कर पाते, तो ऐसे विश्वास के कारण व्यक्ति के जीवन में अगर कोई घटना घटती है और उस घटना के जो दुष्परिणाम होते हैं उसके कारण व्यक्ति के ये विश्वास और भी ज्यादा मजबूत हो जाते हैं और मनोवैज्ञानिक कष्ट का कारण बनते हैं। इसको अभी आप उदाहरण से अच्छी तरह समझ पाएंगे। संवेग तर्क चिकित्सा यानी रैशनल इमोटिव थेरेपी में सबसे पहले पूर्ववर्ती विश्वास परिणाम इसका विश्लेषण किया जाता है। शॉर्ट फॉर्म में इसे पूवीप, पूर्ववर्ती यानी पूर्ववर्ती घटनाएं, विश्वास यानी अविवेकी विश्वास और परिणाम जो व्यक्ति के जीवन में नकारात्मक परिणाम आए हैं उनका विश्लेषण किया जाता है। पूर्ववर्ती घटनाएं वे घटनाएं जिनसे व्यक्ति को मनोवैज्ञानिक कष्ट हुआ है। तो सबसे पहले क्लाइंट से मिलकर थेरेपिस्ट उसके जीवन में घटी हुई पूर्ववर्ती घटनाओं को लिख लेता है और इंटरव्यू के द्वारा उसके अविवेकी विश्वासों का पता लगाया जाता है, यानी उसके मन में जो भी गलत धारणाएं बैठ गई हैं, गलत विश्वास बैठ गए हैं, उनके बारे में पता लगाया जाता है, क्योंकि यही अविवेकी विश्वास व्यक्ति के वर्तमान को विकृत कर रहे हैं और इनके कारण व्यक्ति वास्तविकता को नहीं देख पा रहा या वास्तविकता को समझ नहीं पा रहा, क्योंकि व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने इन बिलीव्स में घिरा हुआ है, जो उसके अविवेकी विश्वास है उन्हीं से घिरा हुआ है, जिसकी वजह से उसे वास्तविकता नहीं दिखाई दे रही। ये भी हो सकता है कि व्यक्ति के जो अविवेकी विश्वास हैं उसको पुष्ट करने वाले यानी उसको मजबूत करने वाले प्रमाण यानी सबूत आसपास मौजूद भी ना हो, यानी व्यक्ति उन विश्वासों से घिरा तो है लेकिन उन विश्वासों को मानने के पीछे उसके पास कोई प्रमाण नहीं है, केवल ये उसकी सोच है। व्यक्ति के इन अविवेकी विश्वासों को अनिवार्य या चाहिए विचार कह सकते हैं। अविवेकी विश्वासों को उदाहरण से समझते हैं। जैसे किसी व्यक्ति के मन में एक अविवेकी विश्वास ये है कि किसी को एक का प्यार हर समय मिलना चाहिए, यानी व्यक्ति के अंदर ये विश्वास है। ये विश्वास गलत है क्योंकि कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं हो सकता जिसे हर कोई व्यक्ति हर समय प्यार करे। यहाँ तक कि माता-पिता भी बच्चे को उनकी गलतियों पर डांटते हैं। तो ये तो बहुत ही बड़ा अविवेकी विश्वास है कि किसी व्यक्ति को हर समय हर एक का प्यार मिलना चाहिए। इसके अलावा एक अविवेकी विश्वास ये कि मनुष्य की तंगहाली, यानी मनुष्य अगर गरीब है तो उसका कारण बाह्य घटनाएं हैं, जबकि कई बार व्यक्ति खुद अपनी वजह से इस तरह की तंगहाली झेलता है। तो ये विचार कि मनुष्य की तंगहाली बाह्य घटनाओं के कारण होती है और जिस पर किसी का नियंत्रण नहीं होता, जबकि व्यक्ति चाहे तो प्रयास करके अपनी तंगहाली को दूर कर सकता है। अब हमें ये तो समझ में आ गया कि अविवेकी विश्वास क्या होते हैं। अब यहाँ ये जान लेना चाहिए कि ये जो अविवेकी विश्वास होते हैं, इनके कारण व्यक्ति के जीवन में जो भी पहले घटना घटित हुई उनका व्यक्ति विकृत प्रत्यक्षीकरण करता है, यानी गलत तरीके से उसका परसेप्शन करता है जो भी घटना व्यक्ति के जीवन में घटी है, और उस घटना का विकृत प्रत्यक्षीकरण ही व्यक्ति के नकारात्मक संवेग और नकारात्मक व्यवहार का कारण बनता है। इसे फिर से समझिए कि व्यक्ति के जीवन में कोई घटना घटी, उस घटना का वो विकृत तरीके से प्रत्यक्षीकरण करता है, यानी गलत तरीके से प्रत्यक्षीकरण करता है, और इस गलत प्रत्यक्षीकरण के पीछे कारण होता है उसका अविवेकी विश्वास जिसमें वो घिरा हुआ है। और विकृत प्रत्यक्षीकरण के कारण व्यक्ति नकारात्मक संवेग और नकारात्मक व्यवहार प्रकट करता है। इन अविवेकी विश्वासों का मूल्यांकन करने के लिए थेरेपिस्ट प्रश्नावली और साक्षात्कार का प्रयोग करता है। अब जब थेरेपिस्ट को व्यक्ति के जीवन में घटी पूर्ववर्ती घटनाओं के बारे में पता लग गया, उसके अविवेकी विश्वासों के बारे में पता लग गया, वो अनिर्देशात्मक प्रश्न पूछकर इन अविवेकी विश्वासों का खंडन करता है। अनिर्देशात्मक प्रश्न पूछना यानी non directive questioning. Non directive questioning जिसमें थेरेपिस्ट अपने क्लाइंट को यानी उस व्यक्ति को किसी तरह का कोई डायरेक्शन नहीं देता, किसी तरह का कोई निर्देश नहीं देता। तो ये जो अनिर्देशात्मक प्रश्न होते हैं, नॉन डायरेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, इनके द्वारा व्यक्ति के जो अविवेकी विश्वास है उनका खंडन होता है। खंडन यानी टूटना, समाप्त होना। तो जो विश्वास है वो टूट जाता है। थेरेपिस्ट जो प्रश्न पूछता है, ये प्रश्न जो होते हैं बहुत सौम्य होते हैं, यानी बहुत जेंटल होते हैं, निर्देशात्मक नहीं होते, यानी व्यक्ति को ऐसा नहीं लगता कि उसके बारे में कोई जांच पड़ताल की जा रही है या उसके बारे में बहुत खोजबीन की जा रही है। ये प्रश्न क्लाइंट को अपने जीवन के बारे में और अपने जीवन की जो समस्याएं हैं उनके बारे में गहराई से सोचने के लिए उसे प्रेरित करते हैं। और जब वो अपने जीवन और अपने जीवन की समस्याओं के बारे में गहराई से सोचता है तो धीरे-धीरे वो अपने अविवेकी विश्वासों को बदलने में समर्थ हो जाता है। और जब व्यक्ति अपने अविवेकी विश्वासों को बदल लेता है तो उसके मनोवैज्ञानिक कष्ट कम हो जाते हैं। दूसरी संज्ञानात्मक चिकित्सा आरन बेक के द्वारा दी गई थी। आरन बेक ने एंजाइटी और डिप्रेशन से होने वाले मनोवैज्ञानिक कष्ट के लिए एक सिद्धांत दिया था और इस सिद्धांत के अनुसार परिवार और समाज द्वारा बाल्यावस्था में जो भी व्यक्ति को अनुभव होते हैं वो एक कोर स्कीमा यानी कि मूल स्कीमा के रूप में विकसित हो जाते हैं। मूल स्कीमा विचारों का एक पैटर्न होता है जो सूचनाओं को कनेक्ट करता है, जोड़ता है। और इस कोर स्कीमा में व्यक्ति के विश्वास यानी व्यक्ति के जो बिलीव्स होते हैं वो शामिल होते हैं और साथ ही साथ व्यक्ति का व्यवहार करने का एक पैटर्न शामिल होता है। यानी परिवार और समाज द्वारा एक व्यक्ति को बाल्यावस्था में जो भी एक्सपीरियंस होते हैं वो एक्सपीरियंस के कारण व्यक्ति एक खास तरह से विश्वास करने लगता है और एक खास तरह की व्यवहार करने का प्रतिरूप विकसित कर लेता है, यानी बिहेवियर पैटर्न डेवलप कर लेता है। इसी को मूल स्कीमा या कोर स्कीमा कहा जाता है। इसको एक उदाहरण से समझते हैं कि मान लीजिए एक क्लाइंट है जिसने अपने बचपन में अपने माता-पिता द्वारा उपेक्षा झेली थी। उपेक्षा यानी माता-पिता उसे अवॉइड करते थे। तो वो व्यक्ति एक मूल स्कीमा विकसित कर सकता है कि मैं वांछित नहीं हूँ, यानी मैं वांटेड नहीं हूँ, मैं अनचाहा हूँ। अब उसने एक कोर स्कीमा डेवलप कर लिया। अब उसकी लाइफ में कभी भी कोई ऐसी घटना घटित होती है जो कि इसके जीवन पर बहुत ज्यादा प्रभाव डालती है, इसीलिए इसे निर्णायक घटना कहा गया है। तो इस तरह की निर्णायक घटना उसके मूल स्कीमा को एक्टिव कर देती है। और मूल स्कीमा क्या है कि मैं वांछित नहीं हूँ, और इसकी वजह से व्यक्ति में नकारात्मक स्वचालित विचार विकसित हो जाते हैं। स्वचालित विचार यानी अपने आप से वो जुड़ते जाते हैं, जैसे मुझे कोई प्यार नहीं करता, मैं बदसूरत हूँ, मैं मूर्ख हूँ, मैं अपने जीवन में कभी सफल नहीं हो सकता। ये सारे नेगेटिव सोच वाले, ये सारे नकारात्मक विचार व्यक्ति के मन में आने लगते हैं। किसकी वजह से? एक कोर स्कीमा कि मैं वांछित नहीं हूँ। इन नकारात्मक विचारों में संज्ञानात्मक विकृतियां भी होती हैं, यानी जब व्यक्ति किसी चीज को अच्छी तरह समझ नहीं पाता, अच्छी तरह सोच नहीं पाता। संज्ञानात्मक विकृतियां चिंतन के ऐसे तरीके होते हैं जिनकी वजह से वास्तविकता को विकृत किया जाता है, यानी व्यक्ति वास्तविकता को देख नहीं पाता, वास्तविकता को समझ नहीं पाता, क्योंकि वो नकारात्मक तरीके से चिंतन कर रहा होता है। इस तरह के थिंकिंग पैटर्न को अपक्रियात्मक संज्ञानात्मक संरचना या डिसफंक्शन कॉग्निटिव स्ट्रक्चर्स कहा जाता है, जब व्यक्ति वास्तविकता को नकारात्मक तरीके से विकृत करता है। थेरेपिस्ट क्लाइंट से कुछ सौम्य प्रश्न पूछता है और ये प्रश्न क्लाइंट के विश्वासों और विचारों को खंडन करने वाले होते हैं, जैसे क्यों हर कोई तुम्हें प्यार करे या तुम्हारे लिए सफलता का क्या मतलब है। इस तरह के प्रश्न जब क्लाइंट से पूछे जाते हैं तो क्लाइंट जो अभी तक केवल एक दिशा में यानी नकारात्मक दिशा में सोच रहा था, वो इसकी विपरीत दिशा में सोचने लगता है। और जिन नकारात्मक सोच की वजह से व्यक्ति वास्तविकता को विकृत कर रहा था या वास्तविकता को देख नहीं पा रहा था, जब वो उसके अपोजिट डायरेक्शन में सोचने लगता है यानी पॉजिटिव डायरेक्शन में सोचने लगता है, तो उसे अपने स्कीमा के बारे में एक अंतर्दृष्टि प्राप्त होती है। अंतर्दृष्टि यानी इंसाइट, एक सूझ, एक समझ प्राप्त होती है और यही अंतर्दृष्टि उसकी एंजाइटी को और उसके डिप्रेशन को घटाती है। संज्ञानात्मक चिकित्सा अल्पकालिक होती है, 10 से 20 सत्रों में ये समाप्त हो जाती है। अब बात करते हैं संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा की, जो कि सबसे ज्यादा प्रचलित चिकित्सा है। संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा इंग्लिश में कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी और शॉर्ट फॉर्म में सीबीटी कहते हैं। संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा के द्वारा विभिन्न प्रकार के मनोवैज्ञानिक विकार यानी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स जैसे एंजाइटी, डिप्रेशन, पैनिक अटैक्स या सीमावर्ती व्यक्तित्व यानी बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी, इन सब का कम समय में और बहुत प्रभावी तरीके से उपचार किया जाता है। मनोविकृति यानी साइकोसिस, जिसमें शिजोफ्रेनिया वगैरह भी आते हैं, इनके लिए संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा में जैव मनोसामाजिक उपागम का प्रयोग किया जाता है। आप देख रहे होंगे जैव मनोसामाजिक यानी इसमें जैविक जिसे शारीरिक भी कहा जा सकता है, मनो यानी मानसिक और सामाजिक, ये तीनों क्षेत्र की बात की गई है। तो इन तीनों ही उपागमों का उपयोग मनोविकृति के उपचार के लिए किया जाता है। संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा, जैसा कि आप नाम से समझ पा रहे हैं, इसमें संज्ञानात्मक चिकित्सा जो कि आपने पहले पढ़ी और व्यवहार परक चिकित्सा जो कि आप पहले पढ़ चुके हैं, तो इन दोनों ही चिकित्साओं को कंबाइन करके, संयुक्त करके संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा बनी। यानी यहाँ पर थेरेपी के लिए Cognitive Therapy और बिहेवियर थेरेपी, इन दोनों को ही मिलाकर उपयोग किया जाता है। इस थेरेपी के अनुसार क्लाइंट के जो प्रॉब्लम्स हैं उनकी उत्पत्ति जैविक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक क्षेत्रों से होती है। तो इन तीनों ही क्षेत्रों का उपचार भी किया जाना चाहिए। जैविक समस्याओं के उपचार के लिए विश्रांति की विधियां यानी रिलैक्सेशन मेथड का यूज किया जाता है। मनोवैज्ञानिक पक्षों के उपचार के लिए व्यवहार चिकित्सा यानी बिहेवियर थेरेपी को यूज किया जाता है और मनोवैज्ञानिक पक्ष के उपचार के लिए व्यवहार चिकित्सा और संज्ञानात्मक तकनीकों का प्रयोग किया जाता है और सामाजिक पक्ष को पर्यावरण में परिवर्तन लाकर संशोधित किया जाता है। तो यहाँ पर जैविक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक इन तीनों ही पक्षों का उपयोग करने के कारण ये जो संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा है ये एक व्यापक चिकित्सा बनती है। इस चिकित्सा का उपयोग करना भी आसान होता है, जिसके द्वारा कई प्रकार के डिसऑर्डर्स को प्रभावी तरीके से कम किया जा सकता है। सो व्यूअर्स, ये थी आज की क्लास। कैसी लगी आज की क्लास? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया और मेरे चैनल के दूसरे वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए। धन्यवाद।